हेलो फ्रेंड्स, DRISHTI में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। दोस्तों, इस वीडियो में मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा के प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे, उत्तर को लिखने की शैली पे बात करेंगे और कैसे सटीकता से अपना उत्तर लिखा जाए उसको हम सीखने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा में हमारे पास तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं। एक वैसे प्रश्न जिनका उत्तर आपको पंद्रह से बीस शब्द में करना होता है। दूसरा प्रकार वो है जिसमें आपको सौ शब्दों में, और तीसरे प्रकार में दो तीन सौ शब्दों में आपको अपना उत्तर देना होता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जो हमारे सौ शब्दों का प्रश्न का उत्तर है, जिसके लिए आपको अधिकतम छह अंक मिलते हैं, उसका एक प्रश्न लेंगे और उसके उत्तर को लिखने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, ये प्रश्न हमारा वर्ष दो हज़ार उन्नीस के वर्ष का है। तो दो हज़ार उन्नीस के प्रश्न पत्र से हमने प्रश्न लिया है। आप जरा प्रश्न देखें। मुफ्त बिजली के रूप में सब्सिडी से भूजल का क्षय हुआ है, समझाइए। दोस्तों, आपको यहां पर यह समझाना है कि कैसे मुफ्त बिजली के रूप में सब्सिडी से भूजल का क्षय हुआ है, और ये उत्तर आपको सौ शब्दों में देना है, जिसके लिए आपको अधिकतम छह अंक दिए जाएंगे। दोस्तों, यहां पर उत्तर लिखने से पहले हम बात करेंगे कुछ कंसेप्ट की, और हम कंसेप्ट के साथ साथ फिर बात करेंगे कि उत्तर में किन किन बातों को शामिल किया जाए, और फिर हम अंत में अपना उत्तर लिखेंगे। दोस्तों, पहली बात तो ये देखें आप कि सब्सिडी जो होती है, या जिसको हम कहते हैं अनुदान या सहायकी, वो क्या होती है। सरकार के द्वारा अलग अलग वर्गों को आर्थिक सहायता दी जाती है, जिसको हम सहायकी या सब्सिडी कहते हैं। दोस्तों, कृषि में आप देखें बहुत प्रकार की सब्सिडीज मिलती हैं, उनमें से एक है फ्री बिजली, मतलब किसानों को अपनी सिंचाई के लिए जो जल का दोहन है धरती से, तो जल को निकालने के लिए, सिंचाई को करने के लिए अगर बिजली फ्री मिलती है तो इसको हम कहेंगे फ्री बिजली की सब्सिडी। दोस्तों, ऐसा है कि उन्नीस सौ चौरासी में अगर आप देखें तो तमिलनाडु के द्वारा इस प्रकार की सब्सिडी का वितरण शुरू किया गया और उसके बाद से भारत के लगभग सभी राज्यों ने अपने अपने स्तर पर किसानों के हित में और कुछ अपने हित में, क्योंकि वोट मिलता है उसके लिए, बिजली को फ्री करना शुरू किया। तो आप देखिए उन्नीस सौ चौरासी से तमिलनाडु राज्य ने फ्री बिजली का वितरण शुरू किया, जिसके बाद से आंध्र प्रदेश हो या 2013 के बाद से तेलंगाना हो और वर्तमान में पंजाब जैसे उत्तर भारत के राज्य भी अपने किसानों को काफी बड़ी मात्रा में सब्सिडीज देते हैं, जिसके अंतर्गत किसानों को फ्री बिजली मिलती है। तो, तो यदि आप केवल दक्षिण के चार राज्य की बात करें, यदि हम बात करते हैं कि केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटका है, इन चार राज्यों का बिजली के फ्री देने से जो सब्सिडी का बिल है वो करीब तैंतीस सौ करोड़ रुपए आया है पिछले वर्ष। तो पहला हमारे दोस्तों कंसेप्ट ये है कि सब्सिडी मुख्य रूप से बिजली की सब्सिडी क्या है और उसके क्या आंकड़े हैं। अब दोस्तों हुआ यह है, आप देखें कि भूमिगत या भूमि के नीचे, परतों के नीचे जल होता है और उस जल का पंप सेट से दोहन होता है, जिसके लिए बिजली लगती है और पंप लगाए जाते हैं। दोस्तों हुआ ऐसा है कि जब जब सरकार ने बिजली फ्री दी है और जो चीजें आपको फ्री मिलेंगी उसका दोहन तो बढ़ जाता है और बहुत बार बिना काम के भी लोग उसका दोहन करते हैं। दोस्तों भारत में पिछले कुछ वर्षों में अगर आप देखें तो बहुत भारी संख्या में जो इलेक्ट्रिक पंप सेट्स हैं जिससे पानी निकाला जाता है उसकी वृद्धि हुई है। क्यों? जब बिजली फ्री मिलेगी तो किसान फिर क्या करेगा, सिंचाई के सबसे आसान रास्ते ढूंढेगा। वो सीधा पंप लगाएगा, पानी निकालेगा और उसका इस्तेमाल सिंचाई में करेगा। दोस्तों भारत में करीब 30 लाख पंप सेट हैं जो अलग-अलग खेतों में लगाए जाते हैं, जिससे दोहन किया जाता है पानी का सिंचाई के लिए। और दोस्तों इस समय अगर आपको आंकड़ा दूं मैं तो भारत में जितना भूमिगत जल का दोहन है वो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और चीन के द्वारा किए गए दोहन से भी ज्यादा है। मतलब भारत में दो सौ इक्यावन बिलियन क्यूबिक मीटर भूमिगत जल का जो दोहन है उसकी मात्रा चीन और अमेरिका के संयुक्त आंकड़ों से भी ज्यादा है। इसका दोस्तों मतलब यह भी है कि बहुत जल्दी आने वाले दिनों में शायद हमारे भूमिगत जल का जो स्तर है वो इतना गिर जाएगा कि वहां से आप कुछ भी कर लें, पानी निकलना लगभग मुश्किल होगा। और इसीलिए जो हमारे कंसेप्ट का दूसरा पार्ट है कि वर्तमान में भारत में करीब पूरे भारत में 30 लाख से अधिक पंप सेट हैं और करीब दो सौ इक्यावन बिलियन क्यूबिक मीटर का जल का दोहन हम करते हैं, जो अमेरिका और चीन से भी ज्यादा है। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा जो प्रश्न है, हमने कंसेप्ट को समझा। कंसेप्ट क्या है, हमने देखा कि भूमि के नीचे जल होता है, उसका दोहन कृषि के लिए होता है। हमने ये भी देखा कि सब्सिडी जो भूमि की जल की सब्सिडी है, जो बिजली की सब्सिडी है, वो किस राज्य ने शुरू किया, किंतु आज की डेट में लगभग सभी राज्य इसका जो वितरण है करते हैं किसानों के वेलफेयर के लिए और अपने भी वोट बैंक को साधने के लिए। अब दोस्तों हम जरा आते हैं, इस बात को समझते हैं कि हमारे उत्तर में इनमें से क्या क्या आएगा और क्यों आएगा, क्योंकि क्वेश्चन क्वेश्चन ये है, आपको समझाना है, आपको समझाना है इस बात को कि मुफ्त बिजली के रूप में जो सब्सिडी है उससे भूमिगत जल का दोहन हुआ है। और दोस्तों इसी उत्तर को देने के लिए हम इन सब तथ्यों का इस्तेमाल करते हुए अपने उत्तर को प्रभावी बनाने का प्रयास करेंगे। आप देखें दोस्तों, जब भी कभी सौ शब्दों के प्रश्न आते हैं दोस्तों, तो कोशिश करें कि सौ शब्दों में हर संभव जो उत्तर का डायमेंशन है, टॉपिक का अलग अलग जो रुख है, उसको आप जरूर टच करें। जितने अधिक डायमेंशंस को आप टच करेंगे, जितने अधिक अलग अलग दिशाओं को आप टच करेंगे, आपके उत्तर में विविधता उतनी बढ़ेगी और मार्क्स के अधिकतमकरण की संभावना भी बढ़ेगी। दोस्तों सौ शब्दों में आपको ये उत्तर लिखना है। तो आप देखें, हम अपने उत्तर को शुरू करते हैं किसी परिचय से, मतलब इन जनरल मैंने पहले की वीडियोस में भी बताया है कि जब उत्तर हम लिखते हैं तो हम एक परिचय देते हैं, खासकर उन उत्तरों में जिसके शब्द सीमा ज्यादा होती है। तो हम एक परिचय से अपना उत्तर शुरू करेंगे और परिचय आप देखें 10 से 15 से अधिक से अधिक 20 शब्दों का हो सकता है। एक सामान्य परिचय कि हमारी हमारे उत्तर में किन किन बातों को हम शामिल करेंगे। उसके बाद हमारी जो उत्तर है, हमारे उत्तर का जो मुख्य धारा है, जो मुख्य बॉडी है, वो आता है, जिसमें दरअसल हम अपने जो क्वेश्चन की मांग है उसको बिंदुवार तरीके से रखते हैं, उसमें तथ्य को डालते हैं। तो हमारी जो मुख्य बॉडी है उसको हम यहाँ लिखेंगे, जो 70 से 80 शब्द में या 70 से 60 से 70 शब्द में आना चाहिए। तो आप देखिए पैंसठ से मान लेते हैं 75 शब्द तक आपकी मुख्य बॉडी आएगी, जो हमारे क्वेश्चन की मांग है। और अंत में निष्कर्ष होता है दोस्तों, हम एक निष्कर्ष की बात करते हैं, हम बात करते हैं कंक्लूजन की, कि अंत में क्या, जिसमें आमतौर से समाधान देते हैं। मान लीजिए हमने देखा, ये हम हमारा जो प्रश्न है वो ये है कि भारत में फ्री बिजली से भूमि के जल का दोहन हुआ, तो हमारा निष्कर्ष ये है कि हम क्या समाधान दें, कैसे इसको रोकें, कैसे इसको ठीक करें। तो उतना ही करीब 10 से 15 से 20 शब्दों में।
आप अपना जो निष्कर्ष है उसको लिखकर अपना उत्तर समाप्त करेंगे। दोस्तों ये हमारी, हमारे उत्तर का एक ढांचा है। हमारे उत्तर को इस प्रकार की शैली में लिखा जाएगा तो आप अपने मार्क्स को अधिकतमकरण कर सकते हैं। अब जरा हम शुरू करते हैं उत्तर के मुख्य बिंदु से कि शुरुआत में क्या होगा। आप देखिए हमारा प्रश्न है कि सब्सिडी से भूजल का क्षय हुआ है, ये हमारा क्वेश्चन है। आप चाहें तो इसमें सब्सिडी की परिभाषा से शुरू कर सकते हैं, या आप ये शुरू कर सकते हैं कि जो सब्सिडी है वो क्यों दी जाती है। तो मान लीजिए हमने शुरू किया इस बात से, हमने लिखा कि सब्सिडी जो है कृषि में बिजली की वो क्यों दी जाती है। इसमें से किसी भी बात से देखिए हमारा प्रश्न ये है कि जो सब्सिडी है उससे भूजल का नाश हुआ है, तो हम परिचय में या तो सब्सिडी की परिभाषा से शुरू कर सकते हैं, जो सबसे सरल परिचय है, जहां पर आपको कोई चिंता नहीं होगी। और जब भी कभी किसी उत्तर को शुरू करने का आपको रास्ता नहीं मिल रहा हो, सबसे आसान तरीका है कि आप उस उत्तर में जो मुख्य धारा है, जो मुख्य क्वेश्चन का भाग है, उसके परिचय में उसकी परिभाषा लिख दें तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी आसान शब्दों में बात करें तो सब्सिडी की परिभाषा से आप दे सकते हैं, या फिर अच्छा ये रहेगा कि भारत में बिजली की सब्सिडी क्यों दी जाती है, बिजली की सब्सिडी क्यों दी जाती है, इससे भी आप अपना परिचय शुरू कर सकते हैं, जो अच्छा रहेगा। अब अगर आपने इससे शुरू किया तो यहाँ पे आपका थोड़ा परिचय थोड़ा बड़ा हो सकता है, क्योंकि आप बताएंगे कि क्यों बिजली की सब्सिडी मिलती है। जैसे ही आपने बता दिया कि आप देखें, मैं आऊंगा इसके ऊपर कि सब्सिडी क्यों मिलती है उसकी हम बात करेंगे। तो मान लीजिए आपने परिचय में इसकी, इसका जिक्र किया, फिर आपने लिखा कि उस सब्सिडी से भूजल का जो नुकसान है इस प्रकार से हुआ, तो आप बताएंगे कि कैसे अगर सस्ती बिजली है, फ्री बिजली है, तो जो जल का दोहन है, जो भूमिगत जल का दोहन है, वो निश्चय ही बढ़ेगा। तो भूमिगत जल का दोहन बढ़ेगा। किसान क्या करेंगे, उनको पता है बिजली फ्री है, तो सिंचाई के लिए सबसे पहला उनका ध्यान क्या आएगा कि हमें जमीन से पानी को निकालना है, जिससे होगा क्या, दरअसल वो वैकल्पिक सिंचाई के स्रोत पर विचार नहीं करेंगे, कि स्रोत पर विचार नहीं होगा, जिससे अल्टीमेटली क्या होगा। आप देखिए दोस्तों कि यदि आज बहुत ज्यादा मात्रा में आपने जल का दोहन किया तो भविष्य में जो जल का संकट है वो मंडराएगा।
इन बातों को बताते साथ आप बताएंगे कि कैसे तमिलनाडु ने इसको शुरू किया, कैसे कर्नाटक भी इसको करता है, कैसे आंध्र प्रदेश करता है, कैसे पंजाब आदि में इसका दुरुपयोग होता है और हमारे जल का जो दोहन है वो चीन और अमेरिका के दोहन से भी ज्यादा है। दोस्तों इसके साथ ही साथ देखें आप कि इस फ्री बिजली का अगला पहलू यह है कि इसका वित्तीय बोझ बहुत ज्यादा आता है। तो वित्तीय बोझ भी एक समस्या है। यदि आप सस्ती बिजली देंगे तो उसका बोझ अल्टीमेटली जो बिजली कंपनियां हैं उनको भरपाई सरकारी करेगी। तो वित्तीय बोझ की समस्या है। राज्यों में एक चुनावी यंत्र बन गया है। कैसे जल का संकट आगे मंडराएगा, कैसे यूएस चाइना से भी अधिक सब्सिडीज हम देते हैं, कैसे वैकल्पिक सिंचाई के स्रोत पर विचार नहीं होता और कैसे बहुत बड़ी मात्रा में, जैसा बताया मैंने आपको कि दो सौ इक्यावन बिलियन क्यूबिक मीटर जल का दोहन भारत के द्वारा किया गया है। इन सबसे मिलके आपकी दोस्तों क्या बनेगी, मुख्य बॉडी बनेगी। जो आपने समझा दिया कि ये जो दोहन है वो क्यों है और इसके दूरगामी पहलू क्या हैं, वित्तीय बोझ भी है। एक बात और देखें आप दोस्तों, यदि जल का दोहन बहुत ज्यादा है तो इसका सीधा फर्क पड़ता है, सीधा प्रभाव पड़ता है मृदा की गुणवत्ता के ऊपर। आप यदि बहुत ज्यादा पानी को बहाते हैं या सिंचाई में पानी को फैलाते हैं तो मृदा में जो घुले हुए तत्व हैं वो दरअसल पानी के कारण फिर से नीचे की ओर बैठ जाते हैं। इसका मतलब पौधों को जड़ों के पास पोषक तत्व प्राप्त नहीं हो पाएगा। इससे क्या होगा, अगर हम बहुत ज्यादा जल का दोहन करेंगे तो बिजली का की बर्बादी भी होगी, वित्तीय बोझ भी आएगा, लेकिन जो फसलों की उत्पादकता है या जो हमारा उत्पादन है, हमारे मिट्टी में मृदा में जो पोषक तत्व हैं उनका भी भारी नाश होगा। तो ये हर प्रकार से एक नुकसानदेह प्रस्ताव है कि हम बिजली को फ्री करें। हम ये कर सकते हैं कि जो किसान की लागत है उसको बाद में रीइंबर्स कर सकते हैं, बाद में उसका भुगतान कर सकते हैं। तो इसके लिए आप देखें, और एक बात और दोस्तों, यदि आप सस्ती दे रहे हैं बिजली तो आप देखिए ऐसा होने लगा है पंजाब में भी कि जिन क्षेत्रों में जिस फसल की खेती नहीं होनी चाहिए थी क्योंकि पानी वहां पे नहीं था, उन क्षेत्रों में उस फसल की खेती बढ़ा दी गई है। जैसे पंजाब में चावल की खेती को बढ़ावा दिया गया। यह कृषि पर्यावरण तकनीक के विरुद्ध है।
अगर आप देखें पंजाब जहां पर पानी इतना ज़्यादा नहीं है, तो वहां पर सिंचाई के लिए जो पानी आता है उससे सरसों या गेहूं की खेती हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बजाय कि चावल की। चावल में बहुत ज़्यादा पानी लगता है। इससे होगा क्या कि दरअसल जो हमारा क्रॉपिंग पैटर्न है, हमारा जो सस्यन क्रम है, क्रॉपिंग के पैटर्न्स हैं, फलों के जो क्रम है, उसमें भी भारी समस्या आने वाली है और आएगी ही कि जिस मिट्टी में जिस फसल की पैदावार नहीं होनी चाहिए थी, हमने सस्ती बिजली के चक्कर में भूमि के जल का इतना दोहन किया कि हमने उसका कल्टीवेशन किया जो उस मिट्टी के लिए सही नहीं था। उसके चक्कर में हमने बाकी जो फसलें हैं जिनका कल्टीवेशन वहां पे होना चाहिए था, हमने उसको त्याग दिया। तो जिन फसलों की खेती होनी चाहिए थी उसको त्याग कर जिनकी खेती नहीं होनी चाहिए थी उसको हमने करना शुरू कर दिया। इसका मतलब ये भी हुआ कि हमारे मृदा की उत्पादकता का इंपैक्ट नेगेटिव आएगा, हमारे मृदा में पोषक तत्व क्या होंगे, कम हो जाएंगे, और एक अनावश्यक रूप से हमारा जो सस्यन क्रम है, जिसको हम कहते हैं क्रॉपिंग पैटर्न, तो हमारे सस्यन क्रम की समस्या भी यहां पर आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहां पर आप देखिए हमारे पास इतने सारे मुद्दे आ गए कि हम बता सकते हैं कि कैसे जो सस्ती बिजली है उसने, अब मान लीजिए आप चावल की खेती करेंगे तो जितना जल उपलब्ध है उससे अधिक आप दोहन करने का प्रयास करेंगे। उस चक्कर में क्या होगा, ऐसा देखने को मिला है कि किसानों ने भारी हाई पावर के जो पंप सेट्स हैं उसकी खरीद बढ़ा दी है। तो अब पानी कम होगा तो बाकी क्षेत्रों का पानी सोखने के लिए आपने क्या किया, हाई हॉर्स पावर के अधिक क्षमता वाले पंप को लगाना शुरू किया, जो और भी खतरनाक रिजल्ट देगा भविष्य में। तो इन सब के कारण हम बता सकते हैं हमारी मुख्य बॉडी में। अब हम बात करते हैं निष्कर्ष की। यहाँ पे निष्कर्ष का मतलब यह है कि हम कैसे अपने उत्तर के माध्यम से ये बताएं कि क्या किया जाए। अगर आप यहां देखें दोस्तों, हमने यहां पर जो लिखा, हमने यहां पर समझा था कि किन राज्यों ने शुरू किया, कितना आ, पानी हम शोषित करते हैं, कितना हैंडपंप आदि है। लेकिन निष्कर्ष की जब बात आएगी तो निष्कर्ष में हम क्या बता हम बताते हैं कि क्या किया जाए। आप देखें यहां पर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, पीएम कुसुम योजना, इसके अलावा आप देखें कृषि और हमारा जो पारितंत्र है, तो हम कह सकते हैं पारितंत्र मतलब इकोसिस्टम अनुकूल कृषि या जैविक खेती, ये हमारे सुझावों के कुछ मुख्य बिंदु हैं। देखिए कैसे। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसके अंदर कहा गया है प्रति जो बूंद है उससे अधिक फसल प्राप्त हो, मतलब मोर क्रॉप पर ड्रॉप। और इसके अंतर्गत जो सूक्ष्म सिंचाई है, जिसको हम माइक्रो इरिगेशन कहते हैं, उसको बढ़ावा देने की बात की गई है। तो मान लीजिए फसलों के जड़ों तक पानी पहुंचाया जाए तो भी काम हो जाएगा। मान लीजिए सरकार फ्री में देती है बिजली, उसके बाद भी अगर हम समाधान की बात करें कि ठीक है देना ही पड़ेगा तो क्या करें, तो फिर ऐसा करते हैं जो सिंचाई है, सिंचाई की प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन करते हैं। कैसा परिवर्तन? जो सिंचाई है वो इस प्रकार से की जाए कि फसलों के फसलों के जो जड़ हैं उन जड़ों तक पानी पहुंचे और बाकी पानी आसपास पानी ना बिखरे। उससे क्या होगा, यदि फसलों की जड़ तक पानी पहुंचेगा तो जो भी आपने जल निकाला है उसका दुरुपयोग नहीं होगा, उसकी बर्बादी नहीं होगी, तो फसल भी अच्छा रिजल्ट देगा। और बिजली अगर फ्री भी है तो उससे बहुत अधिक नुकसान हमारे भूमि जल, जल को नहीं होगा। तो हमारे भूमि के जल को बचाने का एक समाधान ये है कि हम बूंद बूंद सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन, बूंद बूंद सिंचाई को प्रोत्साहित करें, पहली बात। दूसरा दोस्तों है पीएम कुसुम योजना। मान लीजिए हम देते हैं फ्री बिजली, उस बिजली से सरकार की लागत बिजली की भी आती है, तो और उस लागत से सरकार को वित्तीय बोझ उठाना पड़ता है, डीजल खर्च होता है, उससे पॉल्यूशन होता है। तो उसका समाधान क्या है? किसानों को अपने खेतों पर सौर्य संचालित पंप सेट लगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाए और इस पूरे प्रकरण में 90% तक का जो लागत है उसकी सब्सिडी सरकार उपलब्ध कराती है। तो किसान यदि अपने खेतों पर सोलर पंप लगाते हैं तो उसके बाद भी क्या होगा, जब उनका अपना पंप होगा तो भले ही जल का दोहन होगा, लेकिन उसके अतिरिक्त वित्तीय बोझ जो है सरकार का वो तो कम आएगा। तो सरकार कम से कम यहाँ भी बचा सकती है। और दूसरी बात, यदि ये पंप लगते हैं खेतों में किसानों के द्वारा और किसान वहां पर बिजली पैदा करता है, तो उस बिजली का किसान क्या कर सकता है, बाजार में बेचकर मुनाफा भी कमा सकता है। तो मान लीजिए किसान को पता है कि मैं यदि बिजली बेचकर भी मुनाफा कमा सकता हूं, तो शायद वो बिजली का दुरुपयोग नहीं करेगा जल का दोहन करने में, जिससे भी फायदा पहुंचेगा। सरकार ने नारा दिया कि अब अन्नदाता ऊर्जादाता बनेंगे। तो मान लीजिए आपको फ्री बिजली मिलती थी, एक पहलू ये है। दूसरा, आप बिजली उत्पादन करते हैं, जल के दोहन के लिए, सिंचाई के लिए आपकी जेब से कुछ खर्च नहीं होता बिजली में। और दूसरी ओर यदि बिजली को बेचकर धन मिल जाएगा तो और अच्छी बात है, इससे भी क्या होगा, किसान बिजली का एक रेस्पॉन्सिबल दोहन करेगा और वो क्या करेगा, भूमि के जल के क्षय को रोकेगा। दूसरा पहलू क्या हो गया, पीएम कुसुम योजना। तीसरा दोस्तों, जैसा मैंने कहा कि यदि आप किसी ऐसे क्षेत्र जहां पर मिट्टी सूखी है वहां पर यदि आप धान की खेती करेंगे तो ये उस इकोसिस्टम के विरुद्ध खेती मानी जाएगी और आपको उस भूमि पर खेती करने के लिए, धान उगाने के लिए बहुत ज्यादा पानी चाहिए होगा, जिसके लिए आप उस अंडरग्राउंड वाटर का दोहन करेंगे। बट मान लीजिए आपके इकोसिस्टम में, आपके पारितंत्र में पहले से ही मिट्टी में नमी है, अच्छी वर्षा होती है, तो वहां पर यदि आप खेती करते धान की तो आपको अतिरिक्त जल के दोहन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसका मतलब ये भी तो हुआ कि यदि हम अपनी कृषि को पारितंत्र अनुकूल करते हैं, इकोसिस्टम को या कृषि को इकोसिस्टम के अनुरूप करेंगे, तो संभावित है कि किसानों के द्वारा जल का दोहन बहुत ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि पहले से ही हमारे इकोसिस्टम में, हमारे मृदा में नमी है, पानी की व्यवस्था है, उपलब्धता है। तो उस केस में अगर बिजली फ्री है भी तो भी किसान के द्वारा उस बिजली का इस्तेमाल जल के दोहन के लिए शायद नहीं होगा। दोस्तों अंतिम हम देखिए क्या है, अंतिम है जैविक खेती। तो जैविक खेती में दोस्तों हम क्या करते हैं, जैविक खेती में हम जो हमारे खाद हैं उनके इस्तेमाल से खेती करते हैं और मुख्य रूप से आप देखें रासायनिक उर्वरकों का जो अतिरिक्त इस्तेमाल है उसे हम कम कर देते हैं। तो यदि आप जैविक खेती करेंगे तो भी मृदा में नमी रहेगी और नमी रहने का मतलब यह है कि शायद जो भूमिगत जल है उसका अत्यधिक दोहन रुकेगा। इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम समाधान या सुझाव की बात करें तो इन चार सुझावों से तो हम अपने उत्तर को और अच्छे से प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर अगर उत्तर लिखूं मैं तो निष्कर्ष में हम कह सकते हैं दोस्तों इसी चार बिंदु को आपको एक वाक्य में पिरोना है। आप कह सकते हैं कि भूमिगत जल के दोहन को रोकने के लिए बूंद बूंद सिंचाई योजना या पीएम कुसुम योजना या पारितंत्र अनुकूल कृषि और जैविक खेती जैसे प्रयासों को किया जा सकता है, जिससे वैकल्पिक स्रोतों को बढ़ोतरी मिलेगी और अनावश्यक जल का दोहन रुकेगा। तो ये आपका निष्कर्ष रहेगा। और आप देखें यहाँ पर, जैसा हमने देखा कि यहाँ पर हमने हमारी, हमारे उत्तर की बॉडी को लिखा है। अब हम जरा एक प्रश्न के पूरे उत्तर को समेटते हैं और उत्तर को एक बार लिखकर प्रयास करते हैं। आप देखें कि हमने अभी तक की चर्चा में सभी प्रकार के स्कीम आंकड़े देख लिए हैं और अब समय आ गया कि हम उस उत्तर को एक बार लिखने का प्रयास करें। अगर आप देखें तो हमारा जो प्रश्न था वो ये था कि कैसे जो जल है उसको हम बचाएं। जो प्रश्न हमारा ये था कि कैसे फ्री बिजली ने या भूमिगत जल के दोहन को बढ़ा दिया। तो यहां पे हम क्या हमने देखा, हम लिखेंगे अपना उत्तर और बताएंगे कि आप देखिए भारत में अधिकांश किसान गरीब हैं, तो उनको कृषि में लाभ मिले इसके लिए या उनके ऊपर उत्पादन का बोझ ना आए, तो आप ये कह सकते हैं कि चूंकि भारत में या गरीब किसानों के उत्थान हेतु फ्री बिजली सहायकी का वितरण किया जाता है। इससे उत्तर अपना शुरू कर सकते हैं आप। देखिए आपका निष्कर्ष, आपका वाक्य आपका अपना होगा। हम तो यहाँ पर देखेंगे मुख्य बातें क्या लिखी जाएं। तो ये एक प्रकार का परिचय हो सकता है कि क्यों हम बिजली में सहायकी देते हैं। हम यहाँ गरीब हटा सकते हैं, हम केवल किसान की बात भी कर सकते हैं। किसानों या कृषि उत्पाद को बढ़ाने के लिए फ्री बिजली का का वितरण किया जाता है। पहली बात तो ये। एक बात और देखें आप, तो, तो यहाँ पर एक बात समझने वाली है, वो ये है कि सरकार क्यों देती है बिजली फ्री में। तो पहला है कृषि उत्पाद को बढ़ाने के लिए। तो कृषि के उत्पाद बढ़ते हैं, तो फ्री बिजली है, पानी फ्री है, तो अल्टीमेटली उत्पादन बढ़ता है। दूसरी बात, किसानों की आय, किसानों की आय को बढ़ाने के लिए लागत कम होगी, आय बढ़ जाएगी। तीसरा, आप देखिए, बहुत सारे ऐसे किसान या खेत हैं जो किसी नहर से जुड़े हुए नहीं होते हैं। यदि आपके खेत के बगल से नहर गुजरती है तो बहुत अच्छी बात है, किंतु ऐसा हर जगह होता नहीं। तो मान लीजिए जहां पर नहर की उपलब्धता नहीं है, नहर के जल की उपलब्धता नहीं है, वहां पर तो क्या है, आपको हैंडपंप लगाकर या पंप सेट लगाकर निकालना होगा पानी, और उसके लिए अगर गरीब किसान है तो बिजली का बोझ ना आए इसके लिए उसको फ्री बिजली मिलती है। या फिर आप देखें कि किसी कारण से मान लीजिए मानसून वीक हो गया है, तो मानसून की विफलता के कारण भी क्या है, तो मानसून की मार से किसानों को बचा बचाया जा सके। इन चार मुख्य कारणों से सस्ती या फ्री बिजली सरकारों के द्वारा दी जाती है। अब दोस्तों हमारे परिचय में हम इन चीजों से शुरू कर सकते हैं। ये सबसे अच्छा रहेगा कि आप बताएंगे कि किसानों की आय बढ़ाने या कृषि उत्पाद को बढ़ाने के उद्देश्य से सरकारों के द्वारा लगभग सभी राज्यों में फ्री बिजली सहायकी के रूप में उपलब्ध कराई जाती है। और ये जो सिलसिला है तमिलनाडु में देखा गया चौरासी में, उसके बाद से लगभग सभी राज्य इसका को, को अपनाते हैं। तो इससे आप देखिए करीब पंद्रह बीस पच्चीस शब्द से हमारा उत्तर शुरू हो जाएगा और सटीकता से अपना उत्तर शुरू हो गया। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा परिचय हो गया। जैसा मैंने कहा कि इसको आप लिखेंगे तो आपका परिचय दस पंद्रह शब्द बढ़ जाए, कोई दिक्कत नहीं। आपने कुछ काम की बातें लिखी हैं तो वो एक्सेप्टेबल है। इसके बाद हमारा हमारे उत्तर का क्या आएगा, हमारे उत्तर का ये आएगा जहां पे मुख्य बॉडी है कि अगर आप देते हैं फ्री बिजली, आप लिखेंगे यहाँ पर कि आपने लिखा परिचय, फिर आप बताएंगे लेकिन इस मुफ्त बिजली से निम्न समस्याएं उत्पन्न हुई हैं, जैसे कि भूमिगत जल का दोहन बढ़ गया है, दूसरा मौसम या पारिस्थितिकी या पारितंत्र प्रतिकूल खेती का प्रचलन बढ़ जाने से उन फसलों की खेती होनी शुरू हो गई है जो बहुत अधिक जल की खपत करते हैं, वो भी उन क्षेत्रों में जहां जल उपलब्ध नहीं है, जिस कारण से भी इस भूमिगत जल का दोहन बढ़ता हुआ दिखाई देता है। यह दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा आप कह सकते हैं इससे सरकार का वित्तीय बोझ है।
और चौथा, चूंकि बिजली फ्री है तो उसका रिस्पॉन्सिबल यूज नहीं होता, पानी को निकाल कर सिंचाई के लिए फैला देते हैं, जिससे दरअसल पानी फैलता है, जल का नुकसान होता है और अल्टीमेटली कृषि में उत्पादकता कम होती है। इन सब के समाधान हेतु आप कह सकते हैं कि इनका इस्तेमाल किया जाए जिनसे जल का दोहन हमारा रुकेगा। दोस्तों ये अगर आपने लिख दिया तो सौ शब्दों में अलग अलग पहलुओं को टच करते हुए हमने अपना उत्तर लिखा। तो हमने परिचय देखा, ये हमारा परिचय था कि हमने लिखा कि क्यों सब्सिडी मिलती है, फिर हमने लिखा कि उस सब्सिडी से कैसे दोहन बढ़ेगा, जिम्मेदाराना इस्तेमाल कम होगा, उन फसलों की खेती बढ़ेगी जिनकी खेती वहां पे नहीं होनी चाहिए, सरकार का वित्तीय बोझ बढ़ेगा और कृषि उत्पादकता भी घटेगी, क्योंकि पानी बहाओगे तो मृदा की उत्पादकता गुणवत्ता घटेगी। फिर निष्कर्ष क्या होगा? अगर आप देखें चार बिंदु हमारे सामने हैं, इन बिंदुओं को आपने एक्सपैंड किया, आसानी से साठ सत्तर शब्द आपके पूरे हो जाएंगे और अंत में पंद्रह से बीस शब्द का आपने ये निष्कर्ष लिखा, आपके सौ शब्द पूरे हो गए और आपका उत्तर दोस्तों समाप्त। दोस्तों इस प्रकार से तकनीकी रूप से हम अपना उत्तर लिखेंगे और सभी पहलुओं को टच करते हुए अपने उत्तर को परिपूर्ण करेंगे। उम्मीद है कि आपको इस उत्तर की शैली के बारे में जानकारी मिल गई होगी और अतिरिक्त जानकारी प्राप्त हमने कर ली है। दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में और अगले इसी प्रकार के मध्य प्रदेश की मुख्य परीक्षा के प्रश्नों को कैसे लिखा जाए उस पर हम चर्चा करते करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले प्रश्नों की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। DRISHTI देखते रहें। धन्यवाद।